नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Vst shakti 135 di और कोई भी दूसरा पावर टिलर जो कि आप सेकेंड हैंड लेना चाहते हो या ख़रीदना चाहते हो उसके बारे में मैं बात करूंगा। वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है और उसमें से आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो मैं आपको इसी वीडियो में ही बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। और जो भी इसके अलावा जो भी आपका कमेंट्स है आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको कमेंट का सारे कमेंट्स का मैं रिप्लाई करता हूँ। ऐसा मत सोचिए कि कमेंट कर देते हो मैं रिप्लाई नहीं करता हूँ, नहीं, कमेंट का सारा कमेंट का मैं रिप्लाई करता हूँ। इससे ठीक नौ महीने पहले मैंने इस पावर टिलर का वीडियो अपलोड किया था, 2nd hand power tiller, और ये मुझे कुछ फोर्टी टू थाउजेंड समथिंग कुछ मिला था। तो इस वीडियो वो वीडियो भी बहुत ही मतलब लगभग साठ से पचहत्तर हज़ार लोगों ने लो, लोगों ने जो है उसको देखा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को भी उतना ही प्यार मिलेगा। तो thank you for that video. तो सबसे पहले बात करते हैं अगर Vst shakti 135 di और जो भी कोई भी पावर टिलर होता है वो आपको कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले एक बात हो गई, आप पहले डिसाइड कर लीजिए कि आपको ये वीएसटी शक्ति मतलब वीएसटी का कोई पावर टिलर चाहिए या कोई दूसरी ब्रांड का पावर टिलर चाहिए। तो दूसरी ब्रांड का अगर पावर टिलर चाहिए तो उस विषय भी मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा और इस वीडियो में भी उसके बारे में ही मैं बता दूंगा। देखिए पहले तो आपको डिसाइड करना है कि आपको 2nd hand power tiller चाहिए या नहीं, क्योंकि अगर आप सेकेंड हैंड लेना चाहते हो तो याद रखना उसमें से कोई भी आपको मतलब ऐसा हो सकता है कि आपको कोई भी काम करना हो बाद में, या इंजन का काम, कोई अगर पार्ट्स वगैरह का काम, क्योंकि सेकेंड हैंड चीज़ों में कुछ ना कुछ ना गलत होता है तो वो आपको बाद में रिपेयर करना होता है, तो उस विषय में ध्यान रखना है आपको। और बाकी अगर आप मेंटली प्रिपेयर हो कि हाँ मुझे 2nd hand power tiller खरीदना है और अच्छा वाला, तो वो आपको कोई मैकेनिक लेके जाना पड़ेगा कि वो चेक करेगा कि हाँ अगर सही है तो आप खरीद सकते हो। और ये अभी पॉइंट पे आते हैं कि आपको कहाँ पे मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं ये कहाँ पे मिलेगा। देखिए अगर नया खरीदना चाहते हो तो आप पैसा दे के कहीं से किसी भी शोरूम से जाके आप खरीद सकते हो, नहीं तो आप ईएमआई वगैरह करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। लेकिन अगर सेकेंड हैंड की बात आता है तो वो ये कहाँ पे मिलेगा। देखो अगर आप कोई सिटी में रहते हो या कोई गांव या कोई विलेज वगैरह में, रूरल एरिया में रहते हो, तो आपको क्या करना है ना, नज़दीकी जो भी पावर टिलर शोरूम आपका है आप वहाँ पे जाइए, उनको बताइए कि मुझे 2nd hand power tiller चाहिए। वो आपको बता देंगे कि ये कहाँ पे मिलेगा। क्योंकि क्या होता है ना, अगर कोई भी पावर टिलर पुराने हो जाने के बाद वो जाके शोरूम वालों से पूछते हैं कि मैं इसको एक्सचेंज करा के नया लाना चाहता हूँ, तो वो क्या करते हैं ना, वो कोई दूसरा कस्टमर खोज ढूंढते हैं कि भाई मुझे ये 2nd hand power tiller का मतलब बेचना है किसी कस्टमर को, किसी बंदे को देख लो, मैं इसको बेच दूंगा तो कुछ पैसा उसको मिल जाएगा। तो इसी तरह अगर आप कोई भी 2nd hand power tiller लेना चाहते हो तो आप जाके नज़दीकी शोरूम से उनका कंटैक्ट नंबर ला सकते हो और उनको आपका कंटैक्ट नंबर दे के उनको बताना है कि मुझे भाई 2nd hand power tiller चाहिए। अगर कोई भी बंदा आपसे आता है या कोई भी स्टॉक आपके पास है पुरानी पावर टिलर का तो मुझे आप बताइए। और पावर टिलर लेने से पहले आप कोई मैकेनिक लेके जाइए, उसको बराबर से परखिए, देखिए, बारीकी से देखिए कि क्या क्या उसमें बदलाव होना चाहिए, क्या क्या उसमें बदलाव हुआ है, कोई अगर इंजन का काम करना पड़ता है या नहीं। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद जाके आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको लेना है या नहीं, और प्रॉपर प्राइसिंग के बारे में भी उनसे आप बात करना है। तो अगर कोई भी पावर टिलर आप ब्रांड आप लेना चाहते हो तो इसी तरह आप ले सकते हो। इसके अलावा कोई भी अगर आपका कमेंट है आप नीचे कमेंट करके मुझे बताइए, मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा मेरा ओपिनियन। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी यू.